हेलो एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। तो ये जो आप देख रहे हैं टैंक, ये मेरा फोर फीट का टैंक है। ये मेरे घर में सबसे बड़ी टैंक है। तो मैं कुछ मॉन्स्टर फिशेस का कलेक्शन रखना चाह रहा था, लेकिन इसमें पहले से एक मॉन्स्टर फिशेस थी, जाइंट गुरामी, आप सबको पता है। तो जाइंट गुरामी आप सब सोच रहे होंगे कि मैं उसको रिमूव कर चुका हूँ, पर ऐसा बात नहीं है। जाइंट गुरामी मैं रिमूव करना चाहता था, शॉपकीपर वाले से मैं बात भी कर लिया था, पर चूँकि वो बहुत दिन से हमारे पास 2021 में लेकर आया था और अभी तक है, तो मैं नहीं उसके लौटा पाया, मुझे लौटाने का मन नहीं किया फिर। तो मैं उसे फ़िलहाल तीन फीट वाले टैंक में रखा हूँ, नीचे है, उसे मैं लास्ट में वीडियो के लास्ट में दिखाऊंगा आपको। तो अभी जो मॉन्स्टर जाइंट गुरामी है उसे मैं तीन फीट वाले टैंक में रखा हूँ, और तीन फीट वाले टैंक में लेकिन वो रहेगी नहीं, ये बात कंफर्म है। तो मैं फोर फीट का टैंक आज से एक दो मंथ्स के बाद मैं जाइंट गुरामी के लिए लाऊंगा। फिलहाल इस टैंक में स्टोन का सेटअप क्यों किया हूँ, ये पहले लॉजिक है। तो इस टैंक में मैं कुछ मॉन्स्टर फिशेस का सेटअप करने वाला हूँ। तो आप देख सकते हैं स्टोन बहुत ज़बरदस्त लग रही है। इसमें कुछ स्टोन मैं परचेज किया हूँ और कुछ स्टोन मैं खुद यहाँ पे पहाड़ है थोड़ी दूर पे, यहाँ से लगभग साठ पैंसठ किलोमीटर दूर हमारे घर से, तो वहाँ से मैं खुद लाया था। वहाँ से बहुत सारे पत्थर मैं लेकर आया था। वो जो आप ऊपर में देख रहे हैं ये सारे पत्थर, ये सब, वो सब मैं वहीं से लाया हूँ। और नीचे जो बेस देख रहे हैं वो मैं ख़रीदा हूँ। तो पंद्रह सौ का मैं पत्थर ख़रीदा था, ये बड़ा बड़ा स्टोन जो है, और कुछ मैं बहुत सारा मैं चुन के भी लाया था। तो इसमें अब कौन से फिशेस का मैं सेटअप करूंगा ये मैं आपको बताता हूँ। मेरे पास पहले से बहुत सारे फिशेस हैं। जैसे इस टैंक में मैं अभी parrot और सिवरम रखने वाला हूँ, अभी मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले मैं एक्युमुलेट प्रोसेस में लगा देता हूँ, उसके बाद मैं उसको निकाल के आपको दिखाता हूँ। पहले तो एक्युमुलेट करते हैं हम सब। तो मैं अपने parrot और sivram को एक्युमुलेशन में लगा दिया हूँ। पंद्रह से बीस मिनट में हम सब इस टैंक में इंट्रोड्यूस करेंगे। तो एक्चुअल में parrot और जितने भी सिकलेट वेराइटी की फिशेज होती है तो उसे स्टोन का सेटअप बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। मैं सैंड नीचे ऐड नहीं किया हूँ, नीचे मैं ग्रास ऐड कर दिया हूँ, क्योंकि ऊपर है ये हमारी टैंक, तो इसमें फिर सफाई करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। नहीं तो सैंड तो हमारे पास बहुत है, दस दस से बीस के जी हैं रखे हुए, तो मैं लेकिन यूज़ नहीं करूँगा, बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है। इसमें सिर्फ मैं ग्रास नीचे दिया हूँ और और मैं स्टोन रखा हूँ सिर्फ। तो फिल्टर की सिस्टम की जहाँ तक बात है तो एक पावर फिल्टर है, पर इसमें एक फिल्टर से चलने वाला नहीं है। इसमें मैं अच्छा बायोमीडिया लाऊंगा। मेरे पास टॉप फिल्टर है तो उसमें मैं बायोमीडिया यूज़ करूँगा, आ, क्योंकि मॉन्स्टर फिशेस का सेटअप हो रहा है तो उसमें बायोमीडिया और दो फिल्टर ज़रूरी है इस टैंक में। प्लस सफाई करने के लिए हमेशा थर्टी परसेंट वाटर आप चेंज करेंगे। इसमें आप फिशेस के बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं। तो इसमें अभी तो फिलहाल मेरे पास पाँच parrot हैं और ये पांच parrot लगभग बहुत दिन से हैं, मतलब एक साल से ऊपर ही हो गया है। आप इसका अनबॉक्सिंग वगैरह का वीडियो देख सकते हैं हमारे parrot के प्लेलिस्ट में। उसमें से नौ parrot मैं लेकर आया तो चार मैं रिटर्न कर दिया था, आ, क्योंकि मुझे अलग अलग फिशेज रखने का मन था। तो अभी तो फिलहाल आप देख सकते हैं पांच parrot है। इसके अलावा तीन sivram फिशेज है। तीन sivram फिशेज में से मैं सोच रहा हूँ कि इसमें से एक या दो मैं रिटर्न कर दूंगा sivram फिशेज, या एक parrot एक सिवरम रिटर्न कर दूँगा। और अभी कुछ इसमें फ़िश और भी ऐड होगा, जैसे कि मेरे मन में है ग्रीन टेरर। ग्रीन टेरर एक फ़िश हम लाएँगे। इसके अलावा फायर माउथ सिकलेट भी इसमें ऐड करेंगे और एक दो सिकलेट की वैरायटी ऐड करेंगे धीरे धीरे। तो मैं ग्रीन टेरर तो इधर ही लाने वाला हूँ। शॉपकीपर में, शॉपकीपर वाले ने मुझे कॉल भी किया था, वहाँ आ चुका है, तो मैं ज़रूर लाऊंगा ग्रीन टेरर। उसी के लिए मैं सेटअप कर रहा था। तो जाइंट गुरामी की जहाँ तक बात है, जो नीचे है फिलहाल, उसे मैं फोर फीट वाले टैंक में अगले दो मंथ में रखूँगा, क्योंकि थोड़ा सा जगह की स्कारसिटी है, कमी है। तो जल्दी से मैं जगह बनाऊंगा फोर फीट वाले टैंक के लिए और उसे सिंगल फोर फीट वाले टैंक में रख दूंगा। इसमें फ़िलहाल आप देख सकते हैं मेरे पास फिशेस ज़बरदस्त है, काफ़ी बड़ी भी हो गई है साइज़ की। और ये सेटअप कैसा लग रहा है ये आप हमको कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कर लेंगे इस वीडियो को। तो अभी तो मेरे पास टोटल आठ पीस parrot और सिबरम फिशेज है। मैं इसे अब टैंक में इंट्रोड्यूस करता हूँ, उसके बाद मैं आपसे बात करता हूँ। तो मैं इंट्रोड्यूस कर दिया सारे फिशेस को। वह कैसी लग रही है आपको मेरी टैंक, ये आप बता सकते हैं। आ, बहुत ही खूबसूरत मुझे तो लग रहा है, आप सब ज़रूर बताएं कैसी लग रही है। पीछे ब्लैक ग्राउंड में ये सारे फिशेस बहुत ज़बरदस्त लग रही है। तो स्टोन का सेटअप बहुत ही अच्छा है इसमें दिख रहा है। इसमें अभी तीन सिवरम फिशेज हैं और पांच parrot फिशेज हैं। आप बताइए कि इसमें कौन सी फिशेज ऐड करूं। मैं ग्रीन टेरर और फायर माउथ सिकलेट अभी तक सोचा हूँ। तो एक एक पीस दोनों आएगा, एक ग्रीन टेरर आएगा और एक फायर माउथ सिकलेट आएगा। अगर आप बोलेंगे कुछ और सिकलेट की वेराइटी तो वो भी मैं लेकर आऊँगा, क्योंकि सिकलेट बहुत ही ज़बरदस्त दिखेगा। सारे सिकलेट ही हैं, सिवरम सिकलेट ही हैं, parrot सिकलेट ही हैं। एक होता है मलावी सिकलेट, वो अलग होता है, वो फिर इन सारे फिशेस के जो टेल है उसको फिर काटने लगेगी, फिर दिक्कत होने लगता है उसमें। पर ये सारे फिशेस बड़े अच्छे ढंग से रहेगी, कोई भी दिक्कत इसमें नहीं है। और ये मत समझिएगा कि जाइंट गुरामी को प्लेस छोटा हो गया, जाइंट गुरामी को भी प्लेस सफिशियंट है। अभी मैं दिखाऊंगा आपको वीडियो के अंत में। आ, पर मैं समझता हूँ कि जाइंट गुरामी अगर आप रख रहे हैं तो फोर फीट के टैंक में सिंगल रखिए, क्योंकि मेरे पास काफ़ी बड़ी साइज़ की, मॉन्स्टर साइज़ की जाइंट गुरामी है। पर मेरा मन नहीं लग रहा था कि एक सिंगल मछली है। मैं सोच रहा था कुछ यूनिक सब मछली लेकर आऊँ, ग्रीन टेरर वगैरह लाने का बहुत ज़्यादा मन था, इसलिए मैं ये ऐसा सेटअप किया इस टैंक का। इसमें जल्दी मैं ग्रीन टेरर और सिल्वर डॉलर फिशेज भी मैं ऐड करना चाहता हूँ इसमें, और फायर माउथ सिकलेट, ये तीन तो अभी है, तो तीन तो आएगा ही आएगा। आ, सिल्वर डॉलर शायद नहीं भी आ सकता है, पर ये दो आएगा, मतलब फायर माउथ सिकलेट और ग्रीन टेरर, ये मैं जल्द ही लाने वाला हूँ। तो parrot है, आप देख सकते हैं, सिवरम है, अच्छे ढंग से घूम रही है। और इसमें मैं अभी टॉप फिल्टर भी ऐड करूँगा। इसके अलावा इसके अलावा अभी और भी कोई फिशेस अगर आप सजेस्ट करेंगे तो आप बोल सकते हैं, लेकिन आ, कोई और फिशेस सजेस्ट करने से पहले मुझे इन सब में किसी को रिटर्न करना पड़ेगा, क्योंकि मैं ओवर क्राउडेड तो नहीं कर सकता हूँ। अभी बहुत सारे फिशेज हो गए, मतलब बड़ी साइज़ की parrot हो गई है, डेढ़ साल के लगभग में parrot है, तो देख ही सकते हैं कितनी साइज़ में बड़ी हो गई है। बहुत छोटा मैं लाया था, दो तीन इंचेस की थी, तब से अभी तक है हमारे पास। तो इसलिए आप सब बोलेंगे जो भी फिशेस लाने मैं लाऊंगा। चलिए अब थोड़ा सा जाइंट गुरामी मैं आपको दिखा देता हूँ क्या हाल है उसका, फिर वीडियो का अंत करेंगे। तो ये रही आपकी प्यारी जाइंट गुरामी, जो कि इस तीन फीट वाले टैंक में है जिसमें parrot थी। अभी भी ठीक है, मतलब ऐसा नहीं है कि इसके पास प्लेस नहीं है, पर फ़िश की अगर आप पूरी लेंथ देखें तो बहुत ज़्यादा बड़ी हो गई है, लगभग डेढ़ फीट की होने वाली है। तो इसके लिए उतनी भी बड़ी नहीं है कि ये सर्वाइव कर ले बहुत दिन तक, बहुत दिन तक ये सर्वाइव नहीं करने वाली है इस टैंक में। इसके लिए मैं अलग से दूसरा टैंक लाऊंगा, जो कि वो भी फोर फीट का टैंक होगा। और ये जो अभी आप ऊपर देख रहे हैं ये वाला टैंक, इस टैंक में parrot वगैरह रहेगा। और फिर एक और टैंक मैं लाऊंगा, वो पाँच फीट का टैंक होगा। ये सब मेरा प्रोजेक्ट है, आगे छः से सात महीने में आने वाला है। तो उसमें मैं जो है सिकलेट का सेटअप करूंगा, जो कि आपका अफ्रीकन सिकलेट होगा, उसका सेटअप करूंगा। क्योंकि सिकलेट पाँच फीट टैंक में बहुत सिकलेट आप रखेंगे, तीस से बत्तीस सिकलेट, तो बहुत दिन तक रहेगी और अच्छे से रहेगी। तो ये सारे sivram फिशेस और parrot फिशेस की मेरे पास कलेक्शन है कुछ, आप देख ही सक रहे हैं। इसमें ग्रीन टेरर और फायर माउथ सिकलेट आएगा। और कैसा लग रहा है स्टोन का सेटअप आप ज़रूर कमेंट करके बताइए, और कुछ सजेशन हो तो वो भी आप दे सकते हैं। आ, कुछ भी अगर सजेशन हो, कोई भी फिशेस से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो वो भी पूछ सकते हैं, कोई भी क्वेरीज हो बेहिचक पूछिए, मैं सबका रिप्लाई दे देता हूँ। तो ये रही आपकी प्यारी सी जाइंट गुरामी, जो कि घूम रही है, ब्लैक सैंड नीचे है सिर्फ। जाइंट गुरामी का टैंक बेयर बॉटम रहना चाहिए, क्योंकि उसे उतनी प्लांट्स वगैरह पसंद होती नहीं है। और ये फिल्टर चल ही रही है। ऊपर आप देख सक रहे हैं बहुत सारे फिशेस का कलेक्शन हो चुका है, और इसमें मैं बहुत सारे फिशेस लाऊंगा, फिर आपको वीडियो बना के दिखाऊंगा ही। तो आप देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त लग रही है ये हमारी फोर फीट की टैंक। आप सब बताइए कैसी लग रही है। मुझे तो सब टैंक मेरा बढ़िया ही लगता है, क्योंकि मुझे सब फिश बहुत अच्छी लगती है। अच्छा चलिए एक और टैंक मैं आपको दिखाता हूँ, एंजल्स का टैंक। तो ये है एंजल्स का प्लांटेड टैंक। इसमें प्लांट बहुत अच्छे से ग्रो हो रहा है, जबकि मैं नीचे नॉर्मल मिट्टी डाला हूँ और कुछ आ, खाद जो होता है जो आप गार्डन में यूज़ करते हैं वही मैं डाला हूँ। और इसमें प्लांट्स जो है वो अच्छे ढंग से ग्रो हो रही है। प्लांट्स मैं आपको दिखाने के लिए ये वाला टैंक दिखा रहा हूँ, देख सकते हैं प्लांट्स बहुत अच्छे से ग्रो हो रही है। ऊपर से भी आप देख सकते हैं, मैं आपको साइड से थोड़ा दिखाता हूँ। ये एंजल्स ज़बरदस्त। ये टैंक पुरानी थी, आपको पता है ही। देख सकते हैं प्लांट्स अच्छे ढंग से ग्रो हो रहा है, कोई भी इशू नहीं है इसमें। इधर देख सकते हैं, ये मेरी ब्लैक टक्सीडो एंजल्स है। इसका भी लगभग आठ मंथ से ज़्यादा हो गया, साइज़ बहुत ज़्यादा अच्छी आई है। और एक वेल टेल एंजल्स है, ये दोनों पेयर बना के है तो इसे मैं छेड़छाड़ नहीं करता हूँ। ये ढाई फीट का टैंक है और इसमें मात्र एक पेयर एंजल फिशेज है। इसके लिए मैं दूसरा टैंक अभी सेटअप करने वाला हूँ, लेकिन दोनों साथ ही रहेगी। इसके अलावा इसमें कोई फिशेज नहीं मैं डालने वाला हूँ। इसमें मैं ब्लू एंजल्स का सेटअप करूँगा, जैसा कि मैं कम्युनिटी पोस्ट में आप सबको बताया था। तो मैं जल्द ही ब्लू एंजल्स का सेटअप करने वाला हूँ। एक और टैंक है, वहाँ पे लाइट नहीं है, पर मैं आपको दिखाता हूँ। ये वाला जो टैंक देख रहे हैं, ये टैंक अभी रिसाइकलिंग हो रही है। इसमें मैं ड्वार्फ गोरामी का सेटअप करने वाला हूँ। इसमें पोथोज लगे हुए हैं और इसमें मैं ड्वार्फ गोरामी का सेटअप करूँगा। जल्दी ये सारे फिशेज आने वाली है हमारे चैनल पे, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे आप सब। तो ये वाला टैंक प्लांटेड टैंक है, इसमें प्लांट्स अच्छे ढंग से ग्रो हो रही है। और मैं एक और प्लांटेड टैंक बनाऊंगा, जिसका मैं सबस्ट्रेट वगैरह सब रख लिया हूँ, बस प्लांट्स नहीं आया है शॉप में। जैसे ही प्लांट आता है मैं आपको प्लांटेड टैंक का सेटअप करूँगा। इसी दोनों फिशेस के लिए मुझे करना है, क्योंकि इस वाले टैंक में मैं लगभग तीन पेयर जो है वो ब्लू एंजल्स रखूँगा। एक हमारे पास पहले से है, तो लगभग सात से आठ ब्लू एंजल्स एक प्रजाति की रहेगी, तो बड़े अच्छे ढंग से रहेगी। तो ये है मेरी प्यारी सी एंजल्स और ये प्लांटेड टैंक। और ये मेरी फोर फीट की टैंक है और इसमें parrot और sivram fishes आराम से घूम रही है। इसके लिए बहुत बड़ी टैंक हो गई और इसमें ये अच्छे से रहेगी। इसमें और भी फिशेस आएंगे। तो कैसी लग रही है स्टोन की सेटअप, कैसी लग रही है हमारी प्यारी फिशेस, कमेंट करके बताइए। चलिए जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर लेंगे। तब तक के लिए thank you so much, bye bye and take care.